हेलो एवरीवन, एक बार फिर स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर। तो फ्रेंड, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हो, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे HPU Mandi B.Ed entrance का जो एग्ज़ाम हुआ था आज मॉर्निंग सेशन में, उसमें जो national commission and committees on education के जो क्वेश्चन पूछे गए थे उस उन क्वेश्चंस को इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। इससे पहले हमने जो जीके के जो क्वेश्चन पूछे गए थे उनको हमने प्रीवियस वीडियो में डिस्कस किया था। अगर आपने वो नहीं देखी है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर वीडियोस देख सकते हो जो HPU Mandi B.Ed entrance का जो आज एग्ज़ाम हुआ था। तो फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करने से पहले बूस्टर सीरीज़ के तहत अगर आप सभी कमीशन और कमेटियां जो हो परचेज़ करना चाहते हो HPU B.Ed entrance के लिए, तो मात्र पचास रुपये में आपको दो प्रोटेक्टेड पीडीएफ जो है प्रोवाइड कर दी जाएंगी सभी कमीशन और कमेटियाँ। और अगर आप hundred practice question teaching aptitude and attitude के भी परचेज़ करना चाहते हो तो उसके लिए भी आपको पचास रुपये जो है पेड करने होंगे। अगर आपने दोनों परचेज़ करनी है तो आपको रुपीज़ हंड्रेड पेड करने होंगे। अगर आपने एक ही कोई एक ही पीडीएफ जो है वो परचेज़ करनी है तो आपको मात्र पचास रुपये जो है पेड करने होंगे। बस आपने इस नंबर पे व्हाट्सएप करना है, पेमेंट का जो स्क्रीनशॉट है वो आपने सेंड कर देना है, आपको पीडीएफ जो है प्रोवाइड कर दी जाएंगी, प्रोटेक्टेड पीडीएफ विद पासवर्ड। तो फ्रेंड, जैसा कि आज एग्ज़ाम हुआ था एसपीयू मंडी का, उसमें जो जीके के जो क्वेश्चन पूछे गए थे वो हमने प्रीवियस वीडियो में डिस्कस किए थे। अब हम national commission and committees on education के जो क्वेश्चन पूछे गए थे उनको इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो जैसा कि आपको पता है, जो हमने प्रीवियस वीडियो जो एचपीयू और एसपीयू के लिए हमने पावर सीरीज़ होगी या फिर बूस्टर सीरीज़ होगी, वो हमने उसमें जो क्वेश्चन डिस्कस किए थे, आपको मेनली देखा होगा आपने क्वेश्चन पेपर, उसमें जो मैक्सिमम एच पी जी के जो क्वेश्चन थे पंद्रह सोलह क्वेश्चन में से ग्यारह बारह जो क्वेश्चन ऐसे थे जो हमने वीडियोस में डिस्कस किए थे। तो फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं national commission and committees on education के जो क्वेश्चन पूछे गए थे। तो इस वीडियो का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, इसमें बोला गया है कि डैश में भारतीय विश्वविद्यालय आयोग ने विश्वविद्यालय शिक्षा के संबंध में सरकार के दूरगामी निर्णयों का संकेत दिया था। तो <clears throat> इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा सिक्सटी वन का भी आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। उन्नीस सौ दो में भारतीय विश्वविद्यालय आयोग ने विश्वविद्यालय शिक्षा के संबंध में सरकार के दूरगामी निर्णयों का संकेत दिया था। इंडियन यूनिवर्सिटी कमीशन जो था वो कब आया था? उन्नीस सौ दो में आया था। डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जो थे वो इसके अध्यक्ष थे, ये भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। Wardha conference nineteen thirty seven appointed a committee of educationist headed by. तो क्वेश्चन में बोला गया है कि वर्धा सम्मेलन उन्नीस सौ सैंतीस ने डैश की अध्यक्षता में शिक्षाविदों की एक समिति जो थी वो नियुक्त की थी। तो वो किसकी अध्यक्षता में? वो डॉक्टर जाकिर हुसैन की अध्यक्षता में। ऑप्शन नंबर बी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगले प्रश्न में चलते हैं। इसमें बोला गया कि भारत में गैर औपचारिक शिक्षा कार्यक्रम की जो शुरुआत उन्नीस सौ चौहत्तर में पारित डैश के प्रस्ताव के माध्यम से हुई थी। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन में मुझे डाउट है, I think इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। लेकिन जैसे ही मैं इस क्वेश्चन के आंसर को कन्फर्म करूंगा, मैं आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट जो है वो पिन कर दूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अगले प्रश्न में बोला गया है कि डैश पंचवर्षीय योजना में परिकल्पना की गई थी कि जिला यूईई के लिए योजना की इकाई होगी। तो क्वेश्चन नंबर चौंसठ का जो राइट आंसर होगा अभी आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। दसवीं पंचवर्षीय योजना में परिकल्पना की गई थी कि जिला यूईई यूनिवर्सिटी एजुकेशन के लिए योजना की इकाई जो है वो होगी। दसवीं पंचवर्षीय पंचवर्षीय योजना में ये परिकल्पना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। पंडित सुंदरलाल शर्मा केंद्रीय व्यावसायिक शिक्षा संस्थान की स्थापना एक जुलाई उन्नीस सौ तिरानवे को डैश में की गई थी। कहाँ पे की गई थी? तो ये भोपाल में की गई थी। ऑप्शन नंबर सी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर छियासठ पे चलते हैं। डैश आयोग ने भारत में स्वायत्त महाविद्यालयों की अवधारणा की सिफारिश की थी। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्स का जो राइट आंसर होगा वह आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। एजुकेशन कमीशन, जिसे कोठारी आयोग के नाम से भी जाना जाता है, उसने भारत में स्वायत्त महाविद्यालयों की अवधारणा की सिफारिश की थी। क्वेश्चन नंबर सतासठ पे चलते हैं। राष्ट्रीय मूल्यांकन और प्रत्यायन परिषद उन्नीस सौ चौरानवे में मुख्यालय के पास अस्तित्व में आई। तो National Assessment and Accreditation Council came into existence in 1994 with headquarter at. तो नेक का जो हेडक्वार्टर है वे कहाँ पर है? नेक का जो हेडक्वार्टर है वे आपका बेंगलोर में है। ऑप्शन नंबर डी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगले प्रश्न में चलते हैं। डैश नीति ने पूरे देश में जिला शैक्षिक प्रशिक्षण संस्थान की स्थापना की सिफारिश की थी। तो ये किसने की थी? क्वेश्चन नंबर अड़सठ का जो राइट आंसर है वह आपका ऑप्शन नंबर ए है। N P E national policy N P E उन्नीस सौ छियासी ने पूरे देश में जिला शैक्षिक प्रशिक्षण संस्थान की स्थापना की सिफारिश की थी, डाइट की। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। इसमें बोला गया है कि बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार अधिनियम डैश मुख्य रूप से सार्वभौमिक प्रारंभिक शिक्षा प्राप्त करने के लिए था। तो आर टी ई एक्ट जो था, राइट टू एजुकेशन एक्ट जो था, वो दो हज़ार नौ में आया था। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। N E P twenty twenty ने स्कूली शिक्षा संरचना को डैश के रूप में प्रस्तावित किया है। तो इसका जो संरचना है, स्ट्रक्चर है, वह क्या है? वह five plus three plus three plus four है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। N P S T in N E P twenty twenty. तो एन ई पी ट्वेंटी ट्वेंटी में एन पी एस टी क्या है, इसकी जो फुल फॉर्म है वे क्या है? क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन का जो राइट आंसर है वह आपका ऑप्शन नंबर सी है, National Professional Standards for Teachers जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू पे चलते हैं। National Curriculum Framework for School Education was prepared by. तो ये स्कूली शिक्षा के लिए राष्ट्रीय पाठ्यचर्या पाठ्यचर्या की रूपरेखा जो थी वो किसके द्वारा तैयार की गई थी? तो ये तैयार की गई थी एन सी ई आर टी द्वारा। तो ऑप्शन नंबर डी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगले प्रश्न में चलते हैं। Nishtha capacity building programme for teachers and school principals in India was sponsored scheme of. तो भारत में शिक्षकों और स्कूल प्राचार्यों के लिए क्षमता निर्माण कार्यक्रम पर निष्ठा की डैश की एक प्रायोजित योजना थी। तो ये समग्र शिक्षा की एक परियोजना प्रायोजित योजना थी। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। इसमें बोला गया कि N S Q F launched in India in 2013 stand stands for. तो एन एस क्यू एफ की जो फुल फॉर्म है वे क्या है? तो इसके इसका जो राइट आंसर है वह आपका ऑप्शन नंबर ए है national skills qualifications framework. Question number पचहत्तर पे चलते हैं। इसमें बोला गया कि the National Council for Teacher Education Act came into existence in राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद अधिनियम जो था वो कब अस्तित्व में आया था? क्वेश्चन नंबर पचहत्तर का जो राइट आंसर है वह आपका ऑप्शन नंबर बी है, उन्नीस सौ तिरानवे जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर छिहत्तर में बोला गया कि एनसीटीई द्वारा प्रकाशित शिक्षक शिक्षा के लिए राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूप रूपरेखा डैश तैयार करने के लिए है। तो क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सिक्स का जो राइट आंसर होगा वह आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, पेशेवर पेशेवर और मानवीय शिक्षक जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है, professional and human teacher. Question number सतहत्तर पे चलते हैं। इसमें बोला गया कि inclusive education of the disabled at the secondary stage was launched from, तो माध्यमिक स्तर पर विकलांगों की समावेशी शिक्षा डैश से शुरू की गई थी, तो कब से की गई थी? तो इसका जो राइट आंसर है वह आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, दो हज़ार नौ दस। क्वेश्चन नंबर अठहत्तर पे चलते हैं। कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय डैश की लड़कियों को अधिगम और गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्रदान करता है। तो ये S C, S T, O B C और अल्पसंख्यक अल्पसंख्यक समुदाय को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्रदान करता है। तो तीन ऑप्शन सही हैं, तो ऑप्शन नंबर डी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी नाइन पे चलते हैं। I T E P a flagship programme of N C T stand for, तो एन सी टी का एक प्रमुख कार्यक्रम I T E P है, जिसका जो अर्थ है वह क्या है? तो इसका जो अर्थ है वे इंटीग्रेटेड टीचर एजुकेशन प्रोग्राम है। ऑप्शन नंबर सी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, RUSA a centrally sponsored scheme was launched in dash for providing strategic funding to eligible state higher education institution. तो पात्र राज्य उच्च राज्य उच्च शिक्षण संस्थानों को रणनीति रणनीतिक वित्त पोषण प्रदान करने के लिए रूसा एक केंद्र प्रायोजित योजना थी, जिसकी जो शुरुआत थी वो कब हुई थी? वे 2013 में हुई थी। ऑप्शन नंबर डी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आज हमने S P U Mandi B Ed entrance का जो एग्ज़ाम हुआ था आज, उसमें जो national commission and committees on education के जो क्वेश्चन पूछे गए थे उन क्वेश्चन को इस वीडियो में हमने डिस्कस किया। तो फ्रेंड्स हमने जी के सेक्शन भी डिस्कस कर ली थी, वो वीडियो भी अगर आपने नहीं देखी है तो प्लेलिस्ट में जाकर आप वीडियोस देख सकते हो। अगर आप H P U B Ed entrance की तैयारी कर रहे हो तो इसके लिए भी मैंने एक अलग से प्लेलिस्ट बनाई है, जिसका जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। आप वहाँ पर जाकर वीडियोस देख सकते हो, वहाँ पर आपको सभी सेक्शंस की वीडियोस आपको देखने को मिलेंगी। तो फ्रेंड्स हमने जो मेनली क्वेश्चन डिस्कस किए थे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एच पी जी के हो जाए, इंडियन जी के हो जाए, अदर अदर सेक्शन के भी जो हमने क्वेश्चन डिस्कस किए थे वीडियोस में, उनमें से जो है आपने आपको आपने देखा होगा कि एस पी मंडी में अधिकतर जो मैक्सिमम जो क्वेश्चन थे वो पूछे गए थे, जो हमने क्वेश्चन डिटेल में डिस्कस किए थे। तो अगर आप national commission and committees on education या टीचिंग एप्टीट्यूड या एटीट्यूड के हंड्रेड प्रैक्टिस क्वेश्चन परचेज करना चाहते हो तो nine eight one six two seven zero one six eight number पर आप व्हाट्सएप कर सकते हो और पेमेंट का जो स्क्रीन शॉट स्क्रीन शॉट है वो आपने इस नंबर पर सेंड कर देना है। आपको प्रोटेक्टेड पीडीएफ जो है प्रोवाइड कर दी जाएंगी। अगर आपने दोनों परचेज़ करनी है तो आपको रुपीज़ हंड्रेड जो है वो पेड करने होंगे। अगर आपने एक ही परचेज़ करनी है या कमीशन की या कमीशन एंड कमेटीज़ परचेज़ करनी है या फिर टीचिंग एप्टीट्यूड के हंड्रेड क्वेश्चन, तो ईच एक के लिए आपको पचास रुपये जो है पेड करने होंगे। बस आपने इस नंबर पर व्हाट्सएप करना है।
तो फ्रेंड्स, अगर आप H P U B Ed entrance की तैयारी कर रहे हो तो इसके लिए भी मैंने एक अलग से प्ले लिस्ट बनाई है, जिसका जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। आप वहां पर जाकर वीडियोस देख सकते हो, वहां पर आपको सभी सेक्शंस की वीडियोस आपको देखने को मिलेंगी। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दें। बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें और नोटिफिकेशन ऑन कर दें ताकि मेरे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में इतना ही। तो थैंक यू फ्रेंड्स।